नमस्कार दोस्तों, आज मैं महान नाटककार विलियम शेक्सपियर के कुछ बेहद प्रेरक विचारों को प्रस्तुत कर रहा हूँ। ऐसे विचारों को प्रस्तुत कर रहा हूँ जो आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव लाने वाला होगा, बहुत बड़ा परिवर्तन लाने वाला होगा। उन विचारों को प्रस्तुत करने से पहले मैं आपको यह बता दूं, बॉलीवुड की कुछ सुपरहिट फिल्में कयामत से कयामत तक, ओमकारा, हैदर, मकबूल विलियम शेक्सपियर के नॉवेल पर आधारित है। विलियम शेक्सपियर की बहुत बड़ी प्रेरणादायक पंक्तियां, उन्होंने कहा था, हम जानते हैं कि हम क्या हैं, पर हम यह नहीं जानते कि हम क्या हो सकते हैं। जैसा करो वैसा बोलो, जैसा बोलो वैसा करो। ये दुनिया एक रंगमंच है और सभी आदमी और औरतें महज किरदार है। उनको आना और जाना होता है और एक व्यक्ति अपने जीवन में कई किरदार निभाता है। कवि ने कहा था कि यह दुनिया एक रंगमंच के समान है, हर व्यक्ति ये दुनिया में आता है और अपना किरदार निभा के चला जाता है। महानता से घबराइए नहीं, कुछ लोग महान पैदा होते हैं, कुछ महानता हासिल करते हैं और कुछ लोगों के ऊपर महानता थोप दी जाती है। एक मिनट देर से आने से अच्छा है तीन घंटे पहले आए। लेकिन आदमी आदमी होता है, जो सबसे अच्छे होते हैं वो कई बार ये भूल जाते हैं। इसीलिए यदि आप अपने जीवन में सफल बनना चाहते हैं तो अपने जीवन में प्रत्येक पल का महत्व दें, क्योंकि आपके द्वारा बिताया गया एक एक पल आपके जीवन में पुनः कभी लौट के नहीं आ सकता है। पर हे, दूसरों की आंखों से खुशियां देखना कितना कड़वा होता है। डरपोक आदमी अपनी मृत्यु से पहले कई बार मरते हैं। बहादुर मौत का स्वाद और कभी नहीं, बस एक बार चखते हैं जब उन्हें मौत आती है। प्रत्येक व्यक्ति को अपने आचरण का परिणाम धैर्यपूर्वक सहना चाहिए, क्योंकि आपने जैसा किया है वैसा आपको पाना होगा। मछलियां पानी में रहती है जैसे इंसान जमीन पे रहता है। बड़े वाले छोटे वाले को खा जाते हैं। अक्सर हमारे मानव जीवन में ऐसे ही होता है। अपने जीवन में सभी लोगों की सुने, पर कुछ ही लोगों से कहे। भगवान ने तुम्हें एक चेहरा दिया है और तुम अपने लिए एक नया चेहरा बना लेते हो। एक छोटी सी मोमबत्ती का प्रकाश कितनी दूर तक जाता है, इसी तरह इस बुरी दुनिया में भी अच्छा काम चमचमाता रहता है। यदि आप में अच्छाई है तो उसकी प्रकाश सदा फैलती रहेगी। पढ़ने के विरुद्ध तर्क देने के लिए वह कितने अच्छे से पढ़ा हुआ है।
मैं अपने उत्तर से आपको संतुष्ट करने के लिए बाध्य नहीं हूँ। मैंने समय नष्ट किया और अब समय मुझे नष्ट कर रहा है। इसीलिए अपने जीवन में समय का पूरा ध्यान रखें। यदि आप समय को नष्ट कर रहे हैं तो एक दिन समय आपको नष्ट कर देगा। मैं हर उस आदमी की प्रशंसा करूँगा जो मेरी प्रशंसा करेगा। आनंद और खिलखिलाहट के साथ झुर्रियाँ आने दीजिए। कवि कहना चाहते हैं अपने जीवन के आखिरी पलों में भी आप आनंद से रहे। खाली बर्तन सबसे अधिक आवाज़ करते हैं। नाम में क्या रखा है, अगर हम गुलाब को कुछ और कहे तो भी उसकी सुगंध उतनी ही मधुर होगी। इसीलिए अपने जीवन में कभी हताश और निराश ना हो कि लोग मेरे बारे में क्या कर रहे हैं। यदि आप में अच्छाइयाँ हैं तो आपकी अच्छाइयाँ सदा चमकती रहेगी। सबसे बढ़कर ज़रूरी है कि हम खुद से सच्चे रहें। कुछ भी अच्छा या बुरा नहीं होता, बस हमारी सोच उसे ऐसा बनाती है। कई बार फांसी एक बुरी शादी से बचा लेती है। नौकरानियाँ कुछ नहीं चाहती, बस पति चाहती है, और जब उन्हें वो पा जाती है तब उन्हें सब कुछ चाहिए होता है। हमारी किस्मत सितारों में नहीं बल्कि हमारे अपने अंदर होती है। आज मैंने आपके बीच विलियम शेक्सपीयर के कुछ प्रेरक विचारों को प्रस्तुत किया, और यदि आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें। यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।